हेलो दोस्तों मेरा नाम है मनिश्या और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल चैनल लर्ण करते हैं मैं तो फ्रेंट्स आज मैं सेयर करने जा रही हूं यू के जी की मैथ की वर्क सीट या फिर सिलेवस कह लीजिए जूकि हाफेले एक्जाम और फाइनल एक्जाम दोनों के लि जाता है ठीक है FINAL में और हैं दोनीं और पहले एक बात और बता देने चाहते हैं कि हो सकता है इस कूल की यह साप से अलग अलग पढ़ाया जाता हूँ ठीक हे कांटिंग हो सकता है वंट फाइảng या वंट टू थू हूंडल हो मतलब कुछ भी हो सकता है यह मेरे बेटे को ज तक पढ़ा दिया गया था अब है राइट इन वर्स यह तो काउंटिंग का हो गया अब राइट इन वर्स में 21 टू 300 तक आपको हाफेल एक्जाम में फिर फाइनल में यह 500 तक वर्स करा दिये गया थे तो 21 to 300 जो है वो आपको देखे 1 to 20 बच्चे को बोला जाता है 1 to 20 याद करना मज़ट है spelling क्योंकि उसके बाद तो फिर spelling जो है वो बार बार वही दोहराए जाता है ठीक है जैसे 1 to 20 बच्चा याद कर लिया तो 21 की spelling आराम से लिख लेगा, क्योंकि 20 की spelling उसको याद है, और 1 की spelling उसको याद है, तो 21 तो आराम से लिख लेगा, फिर इसी तरह अगर 152 उसे दिया गया, लिखने के लिए, तो 1 की spelling याद है, 100 की spelling उसे याद करने होगी, ठीक है, 100 की spelling याद करने होगी, फिर 52, जैसे देखिए, 1 बच्चों को याद करने पड़ेगी, उन्हें याद कराना पड़ेगा, वैसे तो बहुत इजी है, सम्में T by T by लग जाता है, तो बच्चों को ये बोल करके आप उन्हें याद करवाई अच्छे थरीके से, अब आता है backward counting, backward counting बच्चों को 100 to 1 दिया जाता है, हाँ फैले एक् ला पाएं, तो backward counting हो गया, अब table भी आता है, 2, 3, 4, 5 का table, ठीक है, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 4, इस तरह से लिखना होता है बच्चों को, फिर ये 4 का table मैंने लिख दिया है, अब देखिए, बच्चे तो चाहे तो जोड़ करके भी लिख देते हैं, क्योंकि emergency में अगर बच्चे जोड के लिख देते हैं, अगर उन्हें याद नहीं आ रहा है, बच्चे को, हलाकि बोले एक दम याद करना मस्ट है, उन्हें याद ही कराई, क्योंकि जब table में जब 2 into 3, multiply दिया जाता है, तो बच्चे गरबढ़ आ जाते हैं, क्योंकि उन्हें table नहीं याद होता है, तो table में तो बच्चे जोड़ के लिख लेते हैं, ठीक है, table में तो जोड़ के लिख लेते हैं, लेकिन जब उन्हें इस तरह का मैद दिया जाता है, तो वो गरबढ़ हो जाते हैं, वो उन्हें नहीं आ पाता है, इसलिए बच्चे को याद कराना बहुत जरूरी है table, भली आपका कितना भी सौर्ट कट हो, हाँ एक बात तोर, मैंने काउंटिंग वाला और राइट इन वर्स वाला फाइनल एक्जाम से रिलेटेड बता दिया शुरू में ही, और अब मैं जो भी बता रही हूं, वो सब हाइप एडल एक्जाम से रिलेटेड हैं, बस वो दो ही थे जो फाइनल ए फाइनल एक्जाम यही सब रिपीट किये जाएंगे, अब देखिए वाट कम्स, इसमें आता है वाट कम्स आफ्टर बिफोर बिट्वीन, तो आफ्टर बिफोर पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, मैं उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चाहें तो द only my teacher, who Pen I, most basically I know, just the group 9010. आफ इस तरह से भी counting कर आप कर सकते हैं, अब दिखिए, counting में क्या होता है कि आफ्टर जो होता है वह नीचे होता है जिससे 2 तो Cr33 नीचे लिखा हدं वह works 4 चाहिए है, तो जिसह 7 पर देखे सेवन सेवन इसमें क्या होता है कि हम और वाला करना है विपोर में ऊपर वाला करना है आफटर में नीची वाला करना है तो इस तरह से आफटर विफोर सिखा सकते हैं अगर उन्हें में नहीं आता है तो दिरे दिरे बाच्चे सिखने लगेंगे और between में में होता है आपको आफटर ही लिखना होता है के बाद two kapit am emergency and ninety one kapit am me ninety two इस तरह से बैसे बीटिविन भी कर लेंगे अब इसमें आता है एडिशन पहले तो जो सिंगल डिजिट का होता है उन्हें एड करना सिखा दिया जाता है उसके बाद फी तो टू डिजिट वाले जो एड होते हैं वो सिखाए जाते हैं लेकिन यह एडिशन विदाउट कैरी होते इसमें कैरी करना नहीं होता है ठीक है इसे टू टू बच्च लाइन खीच के आराम से जोड़ सकते हैं और फिर यह पैंसल से लिखते हैं बच्चे इसलिए वो एरेज भी कर सकते हैं आराम से फिर आता है माइनस करना यानि सब्स्ट्रेक्ट करने के लिए तो सेम वैसे ही बताएंगे हम यह से वन जीरो है तो वन हो जाएगा फॉर में से कितना बचा वन टू टू थी इस तरह से बच्चे को सभस्ट्रेक्ट करने के लिए आते सिंगल डिजिट नंबर के भी आ सकते हैं और टू डिजिट झालना नहीं है ठीक है अब यह ङो 65 गजिगस्ट नंबर जो सबसे बड़ा नंबर है उससे आप सरकल करो तो इसमें देख होता कि सबसे ज़्यादा कौन है अगर बच्चे नहीं समझ पाए तो आप उन्हें इस तरह से बता सकते हैं कि तुम लेप्ट हैंड सेट की तरफ जो नंबर है वाएं तरफ तुम्हारे नंबर आता है उसको देखो कि इन तीनों में कौन ज़्यादा है तो थी ज्यादा है तो बाएं वाला जो अंक है उन्हें देखना है जो सबसे कम है उन्हें सरकल कर देना है लेकिन यहां टू से कम वन है यहां भी वन है तो आप क्या करेंगे तो आप यह जो सेकंड वाला नंबर है उसे देखेंगे कि यह दोनों में कौन कम है क्योंकि वन वन तो सेम है तो सेवन क में कौन होगा smallest number फिर अगेन हम क्या करेंगे सेकंड वाला नमबर देखेंगे क्योंकि टू टू तो से में दोनों में तो फाइब एड से कम यानि कि 25 हो जाएगा smallest number अब आता है next put the sign यहां पर sign करना रहता है symbol देना रहता है बड़े का और छोटे का तो put the sign यानि 5 छोटा है 8 से तो यह हो जाएगा इस तरह से greater than less than पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है ठीक इसी तरह symbol के लिए तो आप उन्हें देख सकते हैं video मेरा description box में डाल तोंगी sign को कैसे पहचाने की यह देखिए पहचानी का सबsw आसान तरिका है कि जहां मु बढ़ा है चो कमिसर से बता सकते हैं कि जहां इस symbol का मु बढ़ा है वहां बढ़ा अंख होगा जहां यह छोटा है मूँ वहाँ छोटा अंक होगा तो इस तरह से बच्चे आराम से कर लेंगे अब फिफ्टीन है तो यह बड़ा मुवाला इधर रहेगा क्योंकि यह तो दोनों क्या होगे एकवल होगे तो इकवल का साइन हो जाएगा अब अगेन यहां पर एटीन क्या है बड़ा है तो इस त देखिए इसमें में आपकि जीरो वाले जो होते हैं न वहीं कव्टाइक फॉर्म में लिखे जाते हैं तो बस इसे जोड देना है जैसे 3 है तो जीरो है तो यहां टू है टू एटक से देगे अब जीरो की जगा शैनल जाएगा बस यहीं कर ना है इसमें एड कर यह चायए और 0 की जगा 3 यह 6 लिग दीजिए और 0 की जगा यह 7 है तो 7 इस तरह से हम बच्चों को बताएंगे compact form अब expanded form यह इस तरह से लिखना होगा यानि जिसे 43 है तो हमें 00 ही बठाना होगा expanded form 43 है तो 403 expanded form और short form इसको short form भी कहा जाता है compact form को expanded form और short form पर भी बेने वीडियो बनाये हुए हैं मैं वसे इसक्रिप्शन बॉक्स में डाल दोंगी आप चाहे तो उसे देख लीजिएगा तो यहां 40 plus 3 हो गया उसी तरह 65 है तो फिर अगें 0 बठेगा 60 plus 5 फिर 13 है तो 1010 बठेगा plus 3 अब राइट इन फिगर जैसे 100 है यह words में दिया है तो हमें यहां figure यानि इस तरह से लिखना है अंकों में 60 है तो इस तरह से लिखना है 37 है तो इस तरह से लिखना है इस तरह से यह आजाएंगे राइट इन फिगर में उसी तरह matching भी दिया जाता है बच्चों को बच्चों को क्या करना है match करना है circle है तो circle यह rectangle है to rectangle square है तो square और triangle तो इस तरह से फ्रेंड आप हाफ एरली एक्जाम और फाइनल एक्जाम के त्यारी करवा सकते हैं बच्चों की यह मैध की वरक्सिर सिलेबर से यू के जी का फिर मेरा वीडियो पसंद आया होगो तो प्लीज इसे लाइक जुरूर कर दीजेगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा जो की रेट कलर में नीचे बटन है उसे प्रेस करना है और फिर बेल बटन में प्रेस कर दीजेगा ओके फिर थैंक्यू थैंक्स पर झाचिं